हेलो दोस्तों, मैं दिलीप कुमार यादव। तो स्वागत है आप लोगों का Optimum Education Guidance पे। तो जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के की एक सीरीज चल रही थी, तो उसी को हम आगे बढ़ा रहे हैं। और इसके पहले मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगा कि जो टेलीग्राम चैनल है इसका Optimum Education Guidance से जुड़ जाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहेगा और जो इसकी पीडीएफ है वो भी चैनल पे पर डे अपलोड हो रही हैं। तो समय न लेते हुए क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन क्या कहता है कि प्रोटीन निर्माण तत्व नहीं है। जो प्रोटीन है वह इन किन तत्वों से मिलकर नहीं बना हुआ है। पहला क्या है? Carbon, hydrogen, nitrogen, magnesium. तो जो हमारा प्रोटीन है वह किन तत्वों से मिलकर नहीं बना है? कार्बन या हाइड्रोजन या नाइट्रोजन या मैग्नीशियम। तो देखो, हमें सबसे ज्यादा एनर्जी किससे मिलती है? कार्बोहाइड्रेट से। कार्बोहाइड्रेट मतलब जो कार्बन के हाइड्रेट और जिसमें जल हो, मतलब इसमें कौन-कौन से तत्व होते हैं? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। फिर क्या आता है? अपना फैट आता है, वसा, उसमें भी कौन-कौन होते हैं? कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। फिर हमारा प्रोटीन जो आता है, प्रोटीन, ये प्रोटीन किससे मिलकर बने होते हैं? एमिनो एसिड से। तो मतलब एमिनो एसिड से, तो मतलब ये किससे, इसमें एमिनो ग्रुप होता है। तो इसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन के अतिरिक्त और कौन से हो जाते हैं? जो नाइट्रोजन हो जाता है, राइट। जो एक्स्ट्रा एलिमेंट है वह एक्स्ट्रा एलिमेंट कौन सा हो गया अपना? नाइट्रोजन हो गया। तो अब इनमें से देख लेते हैं, कार्बन, हाइड्रोजन भी है, नाइट्रोजन भी है, कौन नहीं है? मैग्नीशियम नहीं है। तो अपना राइट आंसर कौन सा जाएगा? राइट आंसर अपना जाएगा कौन सा? मैग्नीशियम। और जो ये मैग्नीशियम है, राइट, ये जो अपना मैग्नीशियम है, ये मैग्नीशियम पाया कहाँ जाता है? क्लोरोफिल में। ये काम क्या करता है? जो फोटोसिंथेसिस में ये भाग लेता है, जिससे इसकी, जिसके कारण क्या होती है? पत्तियों का रंग हरा होता है, राइट। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा दूसरा क्वेश्चन क्या कहता है कि वे जीव, वे जीव जो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा भोजन निर्माण करते हैं कहलाते हैं। स्वपोषी, प्राणी संभोजी, मृतोपजीवी या परजीवी। परजीवी तो क्या कहलाते हैं? The organism which make food by the process of photosynthesis in the presence of sunlight are called autotrophs, zoonotics या हेमोपोइटिक या पैरासाइट्स। तो क्या कहलाते हैं? तो स्वपोषी। स्वपोषी जीव क्या कहलाते हैं? ऐसे जीव जो भोजन स्वयं बनाते हैं, जैसे कौन से हो जाते हैं? प्लांट। ये क्या करते हैं? भोजन स्वयं बनाते हैं और इनको हम क्या बोलते हैं? प्रोड्यूसर।
मतलब उत्पादक के नाम से जानते हैं, जो भोजन स्वयं बनाते हैं, राइट। जो प्राणी संभोजी मतलब जो अपने भोजन के लिए कीटों का या प्राणियों को अपने भोजन के रूप में उपयोग करते हैं, उपयोग में लेते हैं, तो ऐसे जीव क्या कहलाते हैं? प्राणी संभोजी। जैसे कलश पादप होता है, मतलब कीट भक्षी पौधे। मृतोपजीवी मतलब कि जो जीवों से, मृत जीव से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, वे ऐसे जीव क्या कहलाते हैं? मृतोपजीवी। जैसे अपघटक हो गए, राइट। ये फंगस वगैरह जो होते हैं वे कैसे होते हैं? मृतोपजीवी जीव होते हैं। परजीवी पैरासाइट मतलब कि जो दूसरों पे, दूसरों जीव पे अपना जीवन यापन करते हैं, दूसरे जीव में जाकर के अपना जीवन यापन करते हैं, तो क्या कहलाते हैं? पैरासाइट कहलाते हैं। पैरासाइट जैसे अपना जू हो गया, जोक हो गया, ये क्या क्या होते हैं? पैरासाइट होते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या जाएगा? ए नंबर, स्वपोषी, जो भोजन स्वयं बनाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। भोजन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहलाता है, कहता है कि भोजन के अवयवों को उनके कार्यों के आधार पर सारणी में व्यवस्थित किया गया है जो सही सुमेलित नहीं है। तो आपको इसमें से आपको ये देखना है कि सही सुमेलित का वाला कौन सा नहीं है, राइट। तो देखो खनिज लवण, खनिज लवण क्या काम करता है? क्या ऊर्जा प्रदान करता है? ये तो बिल्कुल फर्स्ट में ही गलत हो गया, क्योंकि एक जो खनिज लवण होते हैं ये कैसे होते हैं? माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, इनसे हमें एनर्जी नहीं मिलती है। ठीक, प्रोटीन, प्रोटीन क्या काम करता है? शारीरिक वृद्धि एवं विकास, ये सही है बिल्कुल। डीएनए एवं आरएनए आनुवांशिकता में सहायक क्या होते हैं? डीएनए एवं आरएनए ये जेनेटिक मटेरियल होते हैं, तो ये आनुवंश-, आनुवांशिकता में सहायक करेंगे ही। विटामिन, विटामिन जो होता है उपापचय नियमन मतलब मेटाबॉलिक रेगुलेशन में हेल्प करता है। तो अपना राइट आंसर इसमें कौन जाएगा? ए नंबर, खनिज लवण। और यदि विटामिन और खनिज लवण, जो अपना विटामिन और खनिज लवण ये क्या काम करते हैं दोनों मिलके? बायोकैटलिस्ट का काम करते हैं। किसका? जैव उत्प्रेरक का, जैव उत्प्रेरक का कार्य करते हैं, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? ए नंबर, खनिज लवण। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। अपना नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित में से लघु पोषक तत्व है, which of the following is a micronutrient. तो देखो टू टाइप से तत्व होते हैं, एक हो गया माइक्रोन्यूट्रिएंट्स और एक होता है मैक्रोन्यूट्रिएंट्स।
तो माइक्रो और मा, माइक्रो मत, माइक्रो मतलब जो लघु पोषक तत्व हैं और मैक्रो मतलब जो जिनकी हमें मात, अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है, राइट। तो जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वे कौन-कौन से होते हैं? कार्बन हो गया, हाइड, अगर आ, मैं आप लोगों को माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बता दूंगा तो उससे हमें स्पष्ट हो जाएगा कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन सा इसमें से, ठीक। तो कार्बन हो गया और हाइड्रोजन और ऑक्सीजन हो गया और नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, पोटेशियम हो गया। इन्हीं को हम क्या बोलते हैं? क्रिटिकल एलिमेंट भी बोलते हैं। क्या है? क्रांतिक तत्व भी ये कहलाते हैं क्योंकि ये सॉइल में पाए जाते हैं और सॉइल के लिए बहुत उपयोगी होते हैं। और कौन से हैं? कैल्शियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया और सल्फर हो गया। तो अब इनमें देख लेते हैं, इनमें कौन नहीं है? कैल्शियम भी है, पोटेशियम भी है और सल्फर भी। तो अपना राइट आंसर इसमें कौन जाएगा? जिंक जाएगा राइट आंसर, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर कौन सा गया? जिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या कहता है कि निम्नलिखित में से भोजन के वे अवयव जो उपापचय नियमन में सहायक है, which of the following components of food are helpful in regulating metabolism. मैंने अभी बताया था कि जो रेगुलेटिंग मेटाबॉलिज्म में कौन-कौन से आवश्यक थे, जो विटामिन था वो क्या करता था मेटाबॉलिक रेगुलेशन में, और उसके साथ-साथ खनिज लवण भी करते हैं। तो इसमें अपना राइट आंसर कौन सा जाएगा? ए और बी। तो ए और बी क्या जाएंगे अपने राइट आंसर, जो ये क्या करते हैं मेटाबॉलिक रिएक्शन होती हैं उनमें सहायक करते हैं, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है? क्वेश्चन है कि यदि एक वर्ष से कम आयु वाले शिशुओं को स्तनपान के स्थान पर कम प्रोटीन तथा कम कैलोरी के अल्प पोषण वाले आहार दिए जाएं तो उनमें कौन सा रोग होने की संभावना है? मैरेस्मस, रिकेट्स, क्वाशियोरकर या पेलेग्रा। कौन सा होगा राइट आंसर बताइए आप लोग। तो हमें एनर्जी किस किस से मिलती है? कार्बोहाइड्रेट से, और फैट से और प्रोटीन से। कार्बोहाइड्रेट, फैट और प्रोटीन। तो जिसमें सबसे अधिक एनर्जी किसमें मिलती है? कार्बोहाइड्रेट, फिर फैट, फिर प्रोटीन। लेकिन जो बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे हैं, उनका मुख्य भोजन क्या होता है? प्रोटीन होता है, राइट। तो प्रोटीन की कमी से कौन सा रोग हो सकता है? प्रोटीन की कमी से होता है मेरेस्मस रोग। मेरेस्मस रोग मतलब सूखा रोग। तो इसमें राइट आंसर अपना कौन सा जाएगा? ए नंबर, मेरेस्मस। अब रिकेट्स, रिकेट्स रोग किसकी कमी से होता है? विटामिन डी की कमी से। इसका केमिकल नेम क्या होता है? कैल्सीफेरॉल। अब तो आप लोगों को केमिकल नेम और ये सब कुछ याद हो गया कि इसकी कमी से कौन सा रोग होता है, इसका केमिकल नेम क्या है, इसके स्रोत क्या है, क्योंकि दो तीन लेक्चरों से आप कंटिन्यू पढ़ते आ रहे हैं तो इतना तो आप लोग को याद हो ही गया होगा, राइट। तो विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स रोग। इसका केमिकल नेम क्या है? कैल्सीफेरॉल। और जो क्वाशियोरकर रोग है, जो क्वाशियोर क्वाशियोरकर ये किसकी कमी से होता है? जब प्रोटीन और एनर्जी की कमी हो, तो मतलब प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की कमी हो तो कौन सा रोग हो जाता है? क्वाशियोरकर, राइट। पेलेग्रा, पेलेग्रा रोग किसकी कमी से होता है? कौन से विटामिन की कमी से? बी थ्री। रासायनिक नाम क्या है? इसका केमिकल नेम नियासिन होता है, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? मेरेस्मस गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है? लंबे समय तक उपवास में, ड्यूरिंग द प्रोलॉन्ग्ड फास्टिंग, क्या है? पहला ऑप्शन क्या कहता है कि सर्वप्रथम कार्बोहाइड्रेट तथा इसके पश्चात वसा का तथा अंत में प्रोटीन उपापचयी पदार्थों का प्रयोग होता है। सेकंड क्या कहता है? सर्वप्रथम वसा, सेकंड क्या कहता है? सर्वप्रथम वसा का, इसके पश्चात यकृत तथा पेशियों में संग्रहित ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट का तथा अंत में प्रोटीन का प्रयोग होता है। हमारा तीसरा क्या कहता है कि सर्वप्रथम लिपिड्स प्रयोग होते हैं, फिर प्रोटीन तथा अंत में कार्बोहाइड्रेट। और चौथा क्या कहता है? उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसमें से राइट आंसर अपना कौन सा जाएगा? सबसे पहले हम एनर्जी के रूप में क्या लेते हैं? कार्बोहाइड्रेट।
फिर जब अगर यदि कार्बोहाइड्रेट खत्म हो जाए तो फिर क्या लेते हैं? फैट। फिर अगर फैट भी खत्म हो गई तो क्या लेते हैं? प्रोटीन। तो इसमें से ये क्रम कौन सा है, इनमें से कौन सा क्रम मिलान खा रहा है? ये ए नंबर, पहले कार्बोहाइड्रेट, फिर वसा, फिर प्रोटीन। तो राइट आंसर इसमें से अपना कौन जाएगा? A number, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या कहता है? ऐसा भोजन जिसमें मक्खन, लाल मटन तथा अंडे की प्रचुर मात्रा हो, लंबे सत-, लंबे समय तक ग्रहण करने पर क्या होगा? अगर जो व्यक्ति पर डे या प्रतिदिन, यानी कि ये उन लोगों के लिए कहेंगे जो बहुत ज़्यादा चटोरे या भुक्कड़ इंसान होते हैं कि जो बहुत ज़्यादा मक्खन, मटन और अंडे खाते हों, राइट, ये उन्हीं के लिए है। तो जो मक्खन, मतलब मक्खन से हमें क्या मिलेगा? फैट मिलेगा। लाल मटन यानी चिकन खाएगा तो उससे भी क्या मिलेगा? फैट ही मिलेगा। अंडे, अंडे से क्या मिलेगा अपने को? इससे प्रोटीन भी मिलेगा और फैट भी मिलेगा। तो इससे क्या होगा कि मतलब फैट अधिक मात्रा में मिलेगी। तो अगर यदि फैट अधिक हो गया तो क्या हो जाएगा? अपने कोलेस्ट्रॉल उसका बढ़ जाएगा, है ना, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा। मतलब क्या होगा? तो जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा तो यानी कि जो ये कोलेस्ट्रॉल है या लिपिड बोले, फैट या लिपिड, तो हाई, ये कितने टाइप से होती है? हाई डेंसिटी और लो डेंसिटी। अब ये बताइए कि हाई डेंसिटी अच्छी होती है या लो डेंसिटी? तो जो लो डेंसिटी होती है कैसी होती है? सबसे खराब होती है, यानी ये अच्छा नहीं है, और ये हाई डेंसिटी होना अच्छा है। तो इसमें से कौन सा रोग हो सकता है, यानी कि लंबे समय तक ग्रहण करने पर क्या हो सकता है उनको? क्या विटामिन ए की विषाक्तता हो सकती है? ये नहीं हो सकता, यानी ये गलत हुआ। वह वृक्क में पथरी, तो ये पथरी तो मोस्टली जब आप बीज वाले फल खाते हैं तो उससे पथरी होती है, तो ये भी अपना गलत हुआ। फिर क्या है? हाइपर कोलेस्टेरोलेमिया, तो यही हो जाएगा अपना राइट आंसर। तो कौन सा? सी नंबर अपना राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है? जटिल भोज्य पदार्थों का सरलतम भोज्य पदार्थों में परिवर्तन पाचन होता है, इसका मुख्य उद्देश्य होता है। पहला ऑप्शन क्या कहता है? भोजन की घुलनशीलता बनाना, पाचक एंजाइम को उपयोग के लिए सक्षम बनाना, तीसरा अवशोषण के लिए विभिन्न प्रकार के सरल अणुओं को देना, या आहार नाल में भोजन का सरल पाचन। तो क्या पूछा है कि जो जटिल पदार्थ है, जो जटिल भोज्य पदार्थ हैं उनको सरलतम बनाने के लिए परिवर्तन पाचन होता है, तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है? तो पाचन का मुख्य उद्देश्य मतलब पाचन मतलब ही क्या होता है कि जटिल से सरल। पाचन मतलब क्या होता है? जटिल से सरल की ओर, मतलब कॉम्प्लेक्स से सिंपल बनाना। तो ये हमारा क्या, देखो जो हमारी बॉडी है, बॉडी में जो क्या है, सेल्स हैं, तो ये क्या करती हैं, जटिल पदार्थों को अवशोषित नहीं कर पाती हैं। तो उनके लिए क्या करते हैं कि जो हमारे जटिल पदार्थ हैं उनको सरल पदार्थों में तोड़ते हैं, जिससे हमारी बॉडी है, हमारी सेल्स हैं, वो एब्जॉर्ब कर लें। तो इसमें से अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? क्या भोजन की घुलनशीलता बनाने के लिए, भोजन तो वो घुल जाएंगे, पाचक एंजाइम को उपयोग के लिए सक्षम बनाएंगे, मतलब अब जब तक एंजाइम नहीं होंगे तब तक तो हमारा भोजन पचेगा ही नहीं। ये तो अवशोषण के लिए विभिन्न प्रकार के सरल अणुओं को देना, तो यही अपना राइट आंसर जाएगा। कौन सा? C number, C C number अपना राइट आंसर की अवशोषण के लिए विभिन्न प्रकार के सरल अणुओं को दें। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। जोंक, जू तथा अमरवेल हैं। तो जोंक, जू तथा अमरवेल ये कैसे जीव हैं? हाँ, अभी हमने बताया था कि जो जोंक, जू और अमरवेल ये कैसे जीव कहलाते हैं? परजीवी, मृतोपजीवी या प्राणी संभोजी या स्वपोषी। तो कैसे हैं? जोंक, जोंक जो होता है वह दूसरों के शरीर में जाता है, राइट, और वहां से क्या करता है, ब्लड को चूसता है और उससे अपना पोषण करता है। तो ये कैसा हुआ? परजीवी जीव हुआ। और जो जू भी है, जू मतलब जुएं जिसको बोलते हैं गांव की लैंग्वेज में, तो ये क्या करते हैं कि आप लोग के मोस्टली ये गर्ल्स में देखे जाते हैं, गर्ल्स के बालों में, है ना, और ये उनके टाइम पास के लिए अच्छा साधन भी होता है। और अमरवेल, अमरवेल जो एक पौधा होता है, ये क्या करता है, दूसरे पौधे में उगाता है, उ, दूसरे पौधे में जाता है और क्या करता है, उसी से अपना अपना भोजन प्राप्त करता है। एक दोहा भी बना हुआ है कि अमर बेल बिन मूल की प्रतिपालत है ताही, रहीमन ऐसे प्रभु तजी खोजत फिरई काही। मतलब कि जो अमर बेल बिना जड़ के भी फलता फूलता रहता है, तो मतलब अगर वो उसकी जड़ नहीं है तो वो कहाँ से अपना भोजन प्राप्त करता है? जिस पौधे में वो रहता है वहीं से अपना भोजन प्राप्त करता है। तो एक यानी कि ऐसे जीव जो अपने भोजन के लिए किसी दूसरे उस पे आश्रित रहें, तो ऐसे जीव क्या कहलाते हैं? परजीवी जीव कहलाते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? A number.
और मृतोपजीवी जीव क्या होते हैं कि जो अपने मृत जीवों को अपने भोजन के लिए उपयोग में लेते हैं। प्राणी संभोजी मतलब जो कीटों को अपने कीट या कोई भी जीव को अपने भोजन के लिए लेते हैं। स्वपोषी मतलब जो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो इस पे अपना राइट आंसर कौन सा गया? पैरासाइट गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राधिका के मसूड़ों में प्रायः खून बहता रहता है तथा उसके घाव ठीक होने में ज्यादा समय लगता है, उसके भोजन में कमी हो सकती है। क्या vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D? तो विटामिन ए, विटामिन ए की कमी से कौन सा रोग होता है? रतौंधी रोग। इसका रासायनिक केमिकल नेम क्या है? रेटिनॉल। विटामिन बी की कमी से थायमिन। इसका केमिकल नेम, ओ सॉरी, इसका केमिकल नेम होता है थायमिन। इसकी कमी से कौन सा रोग होता है? Beri beri. Vitamin C, vitamin C की कमी से कौन सा रोग होता है? स्कर्वी रोग। इसका रासायनिक केमिकल नेम क्या होता है? Ascorbic acid. Vitamin D, vitamin D का की कमी से कौन सा रोग होता है? रिकेट्स रोग। इसकी केमिकल नेम क्या है? कैल्सीफेरॉल। तो क्या क्वेश्चन में क्या बोला है? मसूड़ों से प्रायः खून बहता है, तो ये इस किस किस रोग की वजह से खून बहने लगता है मसूड़ों में? स्कर्वी रोग से। तो अपना राइट आंसर क्या आ जाएगा? C number, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। चावल को पकाने से पहले पानी में कई बार धोने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? तो जब आप लोग चावल धोते हैं, यानी कि जब आप लोगों के घरों में बार बार धोते हैं, तो उन लोगों को समझाइए कि अगर चार से पांच बार धुलते हैं तो क-, नहीं, इतनी बार नहीं धुलना चाहिए, क्योंकि इससे क्या हो जाता है, कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? विटामिन बी नष्ट हो जाता है, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर क्या गया? Vitamin B. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक पद के समूहों को पढ़कर भिन्न समूह का चयन कीजिए। अब आप लोगों को इनमें से कौन सा भिन्न है उसको चयन करना है। तो ए क्या कहता है? गाय, दुग्ध या मक्खन। दूसरा क्या है? मुर्गी, मांस, अंडा। तीसरा बकरी, दुग्ध, मांस। चौथा क्या है? पौधे, सब्जियां, छाछ। तो गाय, गाय से हमें दूध भी मिलता है, दूध से मक्खन। मुर्गी से, मुर्गी से मांस भी मिलता है और अंडा भी मिलता है। बकरी से दुग्ध भी मिलता है और मांस भी। पौधे से सब्जियां और क्या छाछ मिलती है? नहीं। तो इस पे अपना राइट आंसर कौन सा जाएगा? डी। डी अपना राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। कच्चे खाद्य में उपस्थित स्टार्च का परीक्षण किस प्रकार कर सकते हैं? अगर यदि आप लोगों को कोई दे दिया गया सैंपल और इसमें से आप लोगों को पहचानना है कि कौन सा स्टार्च है, तो कैसे पहचानोगे? तो उसके लिए हम क्या लेते हैं कि जो आयोडीन है, आयोडीन विलयन की कुछ बूंदें लेते हैं और उसको हम किसी भी पत्ती या उसमें डालते हैं तो क्या करता है, कौन सा रंग दिखाई देता है? नीला रंग। आप कभी घर में भी प्रयोग कर सकते हैं कि अगर जो आपके घरों में तो आलू मिल जाएगा मोस्टली, आलू को देखना, आलू में आयोडीन के कुछ भी विलयन यानी आयोडीन का विलयन बनाना और उसमें दो तीन बूंदे डालना, कुछ समय बाद देखना कि वो नीले कलर का आ जाता है। तो इसके लिए कौन सा प्रयोग में लिया जाता है? तनु आयोडीन विलयन। इस पे कौन सा right answer? A number. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है अपना कि निम्नलिखित जीवों में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण द्वारा अपना भोजन बना सकता है? राइजोबियम, वायरस विषाणु या कवक या शैवाल। तो कौन सा जीव है जो अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण द्वारा बनाता है? हम्म कौन से ऐसे जीव होते हैं? स्वपोषी जीव। तो जो राइजोबियम है, राइजोबियम कैसा जीव है? राइजोबियम जो है कैसा है? विषमपोषी है। तो ये क्या बना पाएगा? नहीं। जो वायरस है और जो ये कवक है, ये कैसे जीव हैं? परपोषी जीव हैं, मतलब ये दूसरों पर ही आश्रित हैं, तो ये कैसे बनाएंगे? और जो शैवाल है, शैवाल है वो कौन सा जीव होता है? स्वपोषी होता है। तो ये क्या करता है शैवाल? ये ब्लू ग्रीन एल्गी होती है, राइट। तो जो ब्लू ग्रीन एल्गी होती है, जब प्रकाश संश्लेषण प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा ये क्या करता है? अपना भोजन स्वयं बनाता है। जब सूर्य का प्रकाश, तो कैसे बनाता है? यह वायुमंडल से क्या लिया? कार्बन डाइऑक्साइड लिया, और मृदा से क्या लेता है? जल लेता है, और क्या करता है? सनलाइट, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में अपना क्या बनाता है? भोजन बनाता है। ओ सिक्स ऑल प्रेस, ऑक्सीजन निकल जाती है, और कितने अणु बनते हैं? Thirty eight ATP. ATP का फुल फॉर्म होता है एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। अब इसको हम बैलेंस कर लेंगे तो सिक्स, यहाँ पे भी सिक्स आ जाएगा और यहाँ पे भी सिक्स। अब देखो बैलेंस हो गया होगा, है ना। तो ये क्या करता है? वायुमंडल से अपना कार्बन डाइऑक्साइड लिया और मृदा से जल लेता है, और सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्या बना लेता है? ग्लूकोज।
यानी भोजन बना लेता है, राइट। तो इस पे अपना राइट आंसर कौन सा जाएगा? D number. नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किसका उपयोग एक परीक्षक परिरक्षक के रूप में किया जाता है? Ammonium sulphate, copper sulphate, sodium benzoate या सोडियम क्लो, क्लोराइड। तो किसका उपयोग किया जाता है? अमोनियम सल्फेट का। तो परिरक्षक के रूप में किसका उपयोग करते हैं? अमोनियम सल्फेट का। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि लाला, ये लाला रस यानी जिसको हम क्या बोलते हैं, लाल, लार का कार्य क्या होता है? श्वास नली में खाद्य कणों के प्रवेश को रोकना, मंड स्टार्च को शर्करा में परिवर्तन करना, कार्बोहाइड्रेट को प्रोटीन में परिवर्तन करना या स्टार्च को वसा में परिवर्तन करना, परिवर्तित कर, वही है। तो इसका जो लार होती है, लार क्या होता है? लार खुद एक एंजाइम होता है, राइट। तो ये क्या काम करता है? जो हमारे जटिल पदार्थ हैं, जो कॉम्प्लेक्स हैं, जैसे क्या हो जाते हैं स्टार्च, उसको किस में बदल देता है? सिंपल शुगर में, मतलब शर्करा में। तो अपना राइट आंसर कौन सा जाएगा? B number, convert starch into sugar, B is the correct option. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि शरीर में अधिकतम ऊर्जा संचय किस पदार्थ के रूप में होता है? तो शरीर में सबसे अधिक ऊर्जा किस रूप में मिल संचित होती है? ग्लाइकोजन, वसा, प्रोटीन या विटामिन। तो शरीर में सबसे अधिक ऊर्जा किस रूप में संचित होती है? ग्लाइकोजन के रूप में। और बात करें कि अगर हमें सबसे अधिक ऊर्जा एक ग्राम में सबसे अधिक ऊर्जा, सबसे ज्यादा ऊर्जा किससे मिलती है? तो कार्बोहाइड्रेट से। और बात करें अगर यदि हम कि एक ग्राम में हम सबसे अधिक ऊर्जा किससे मिलती है? तो वसा से। कितनी मिलती है? 9.2 केसीएल प्रति ग्राम, 9.2 केसीएल प्रति ग्राम, राइट। और जो प्रोटीन से कितनी मिलती है? एक ग्राम में 4.2 केसीएल प्रति ग्राम, राइट। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। भूखा व्यक्ति शरीर के किस भंडार का सबसे पहले उपयोग करता है? वसा का, ग्लाइकोजन का, प्रोटीन का व ए व बी दोनों। तो किसका उपयोग करता है? सबसे पहले ग्लाइकोजन, कार्बोहाइड्रेट का सबसे पहले उपयोग करता है। तो इसमें कौन सा राइट आंसर जाएगा? ग्लाइकोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ते हैं। ग्लूकोज के जल तथा CO2 के पूर्ण अपघटन में एटीपी अणु उत्पन्न होते हैं। जस्ट हम, जस्ट हमने अभी पहले क्वेश्चन में बताया है कितने अणु, तो देखो एक बार फिर से रिएक्शन देख लेते हैं।
क्या? Six C O two plus six H two O, किसकी प्रेजेंस में? सनलाइट, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में क्या बनता है? Glucose, C six H twelve O six plus oxygen निकल जाती है। और कितने अणु बनते हैं? Thirty eight ATP. ATP का फुल फॉर्म क्या होता है? Adenosine triphosphate. तो अपना राइट आंसर क्या जाएगा? Thirty eight, right. Next question की ओर आगे बढ़ते हैं, खत्म हो गए हैं। तो एक बार मैं फिर आप लोगों से बोलूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। और हाँ, अपने दोस्त भाई जो भी और भी कोई भी हो जो टेट की एग्ज़ाम, सी टेट और एम पी टेट, किसी भी टेट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो उन, उन लोगों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें, राइट। जाते जाते एक बार फिर पुनः कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलते रहे। और इसमें टेट एग्ज़ाम के अलावा भी जैसे इलेवेंथ की साइंस और ट्वेल्थ की साइंस के लेक्चर भी डाले जाते हैं, तो उनको अगर आप आपके छोटे भाई या कोई भी देख अगर हों तो उनको आप गाइड कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।